Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत वेलकम है। जैसा कि हम CTET Science paper 2 की तैयारी कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर की सीरीज़ अभी हमने कंप्लीट की थी और ये अब आपकी एक नई सीरीज़ शुरू हुई है जिसमें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक हैं, वैसे तो हम सारे ही मोस्टली टॉपिक इसमें कवर करेंगे, उनसे रिलेटेड जितने भी 2011 से क्वेश्चन बने हैं अब तक वो सारे क्वेश्चन हम कवर करेंगे और उसी के साथ आपको जो टॉपिक है वो भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये सीरीज़ आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आज हम टॉपिक नंबर 2 देखेंगे। इससे पहले हमने फूड वाला टॉपिक देखा था और आज की क्लास में हम फाइबर, जो फैब्रिक है, सिंथेटिक फाइबर है, प्लास्टिक है, आपने जो नोट्स लिए हैं उसमें टॉपिक के, उसमें जो टॉपिक है उसी के अकॉर्डिंग हम करते जा रहे हैं। और मैंने आपको बताया था कि पहले आपको क्या करना होगा, नोट्स से थ्योरी पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ये क्वेश्चन कर लीजिएगा, तो फिर आपको जो तैयारी है, आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी और आप एक बेहतर स्कोर जो है वो साइंस पेपर 2 में करेंगे। अगर आपको नोट्स चाहिए साइंस के विद सारे प्रीवियस ईयर जो भी आपके बने हैं 21-22 शिफ्ट के और 22-23 के, तो उसके लिए मेल आईडी या व्हाट्सएप पर आप मेरे को मेल करते हैं, कर सकते हैं। वन ट्वेंटी रुपीज़ आपको पे करने होंगे और आपको जो नोट्स हैं वो प्रीवियस ईयर हैं वो सारे के सारे मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और topic number 2 fibre to fabric के सारे क्वेश्चन जो हैं वो हम देखते हैं। देखिए ये जो टॉपिक है ना, इसमें जो प्लास्टिक वाला टॉपिक है वो भी यहाँ पर कवर होता है। जब हम एनसीईआरटी में एक, अ, चैप्टर देखते हैं सिंथेटिक फाइबर, साथ में उसमें प्लास्टिक वाला जो चैप्टर है वो भी कवर वहाँ पर हो जाता है। तो Ctet Science 2011 में ये क्वेश्चन बना था, Bakelite is used in making electrical appliances because it is a. Bakelite का उपयोग बिजली के उपकरण बनाने में किया जाता है, ये क्या है? देखिए यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा प्लास्टिक का कि दो तरह के प्लास्टिक होते हैं। एक प्लास्टिक होता है आपका थर्मोप्लास्टिक। कौन सा प्लास्टिक होता है? एक होता है थर्मोप्लास्टिक, एक होता है आपका थर्मोसेटिंग, उसमें सेटिंग वर्ड और आ जाता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ये जो थर्मोप्लास्टिक होता है ना, ये इजीली जब हम इसको हीट करते हैं तो ये पिघल जाता है और पिघलने के बाद फिर से सॉलिड बन जाता है, फिर से पिघालेंगे फिर से पिघल जाएगा। तो हीट करने पर ये प्लास्टिक जो पिघल जाएगा वो है आपका थर्मोप्लास्टिक। और पीवीसी और पॉलीथीन जो होती हैं वो इसके एग्जाम्पल होती हैं। एनसीईआरटी में दे रखा है तो ध्यान रखेंगे, अगर आपसे पूछ ले थर्मोप्लास्टिक के कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं जो इजीली हीट होकर पिघल जाते हैं, पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड और आपका पॉलीथीन जो है ये एग्जाम्पल होंगे थर्मोप्लास्टिक के। उसके अलावा कुछ और एग्जाम्पल हैं थर्मोप्लास्टिक के, जैसे नायलॉन हो गया, ये आपका सिंथेटिक फाइबर जो कृत्रिम तंतु होता है उसके अंदर आता है, नायलॉन हो गया, एक्राइलिक हो गया, टेफ्लॉन हो गया।
अभी जो टेफलॉन होता है ना, कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है कि टेफलॉन कहाँ यूज़ करते हैं, तो जो आपके नॉन स्टिकी कुकर वगैरह जो यूटेंसिल्स होते हैं, बर्तन होते हैं नॉन स्टिकी वाले, वो किसके बने होते हैं, वो टेफलॉन के ही बने होते हैं। ये बात भी आपको याद रखनी होगी। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं किसके, थर्मोप्लास्टिक के। दूसरी प्लास्टिक होती है जो एनसीईआरटी में दी है थर्मोसेटिंग। सेटिंग का मतलब ही यहाँ पर बताता है कि जब हम उन्हें हीट करते हैं तो वो पिघलेंगे नहीं, वो हीट के बैड कंडक्टर होते हैं, वो आसानी से पिघलते नहीं हैं, तो वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होते हैं। और उसके जो एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दिए हैं वो है बेकेलाइट और मेलामाइन। तो अब क्लियर हुआ, इसीलिए जो बेकेलाइट होता है, जैसे स्विचेस वगैरह होते हैं, उनमें हम बेकेलाइट जो प्लास्टिक है उसका यूज़ करते हैं। उसके पीछे रीज़न ये होता है कि जब हीट वहाँ पर आती है तो वो पिघलते नहीं हैं, वो स्ट्रॉन्ग है। सेटिंग, थर्मोसेटिंग ये बताता है कि वो एक बार सेट हो गए तो वो सेट ही रहते हैं। तो बेकेलाइट का हम इसी वजह से इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेज जो होते हैं, बिजली के जो उपकरण हैं, उनमें प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये गुड इंसुलेटर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, बिजली का अच्छा इंसुलेटर होता है। और ये अगर लगा होता है तो वहाँ पर करंट नहीं लगता, जैसे आपने देखा होगा स्विचेस वगैरह, तो वो बेकेलाइट के बने होते हैं। कभी-कभी ये भी पूछ लेता है जो कुकर का हैंडल होता है वो किसका बना होता है, तो वो भी आपका बेकेलाइट का बना होता है। वो इसलिए बना होता है क्योंकि वो गुड इंसुलेटर इलेक्ट्रिसिटी के साथ साथ गुड इंसुलेटर है किसका, हीट का भी। तो याद रखेंगे हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का ही इंसुलेटर, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं बैड कंडक्टर है किसके, हीट और इलेक्ट्रिसिटी के। कौन से, बेकेलाइट और मेलामाइन। और दोनों किसके उदाहरण होते हैं, थर्मोसेटिंग के उदाहरण होते हैं। मुझे लगता है ये अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर कोई क्वेश्चन बने तो अब आप इजीली उसको कर देंगे। तो ऑप्शन फोर यहाँ पर आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड, जो कि आपका 2012 की साइंस में क्वेश्चन बना। आज मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब हो रही है, जुकाम मेरे को हो रहा है काफ़ी, तो थोड़ा सा आवाज़ में उसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। PET bottles and jars are commonly use for storing edible item. PET is a very familiar form of क्या, ये हमको यहाँ पर बताना है। आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए जो पीईटी बोतलें और जारों का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर ये जो पीईटी है ये सुपरिचित प्रकार है किसका, ये हमको बताना है। तो ये हमारा क्या है, ये एक पॉलिएस्टर है, ये आपको याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। पीईटी पॉलीएथिलीन टेराफिथलेट, इसकी फुल फॉर्म क्या है, पॉलीएथिलीन टेराफिथलेट। ये आपका किस प्लास्टिक में आता है, पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए। ये भी आपका जैसे पीवीसी सेम ऐसे ही पीईटी, ये भी आपका थर्मोसेटिंग सॉरी थर्मोप्लास्टिक में आता है, ना कि थर्मोसेटिंग में। तो ये थर्मोप्लास्टिक में ही आता है। और ये किस फैमिली का है, ये पॉलिएस्टर जो है उसमें हम इसको कंसिडर करते हैं और क्लोथ वगैरह जो है उनमें भी इसका प्रयोग किया जाता है और खाद्य सामग्री के लिए जो बोतल वगैरह हैं, कंटेनर ऑफ लिक्विड वगैरह जो हैं, उनके लिए भी पीईटी का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखेंगे एक तो ये थर्मोप्लास्टिक है और एक ये क्या है, ये आपका पॉलिएस्टर जो है उसकी कैटेगरी में आता है। तो क्लियर हुआ, ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बात लिखी है एक्राइलिक की और रेयॉन की, ये भी आपको याद रखने होंगे। ये जो एक्राइलिक होता है ना, इसे हम आर्टिफिशियल वूल बोलते हैं। जो वूल होती है आपकी ऊन होती है, वो हमें किससे मिलती है, वो शीप से मिलती है। अब देखिए दो तरह के फाइबर होते हैं, फाइबर मतलब तंतु, और फाइबर अब आप कंफ्यूज होंगे कि एक वर्ड स्टार्टिंग में मैम ने बोला था फाइबर और उसके बाद बोला था फैब्रिक, है ना, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। फाइबर क्या होता है, जो रॉ मटेरियल हम प्लांट और एनिमल से प्लांट करते, वो प्राप्त करते हैं, जैसे शीप होती है उससे हमें क्या मिलती है, वूल मिलती है। तो ये जो वूल है ये क्या है, ये फाइबर है जो रॉ मटेरियल है। प्लांट से हमें क्या मिलता है, जूट मिलता है। तो जूट क्या है, ये हमारा फाइबर है जो रॉ मटेरियल है। बाद में हम यहाँ क्या करते हैं, इस फाइबर का, ये जो फाइबर होता है, ये जो तंतु होता है, इसका यान बनाते हैं, तागा बनाते हैं, और इस यान से बाद में हमें क्या मिलता है, फैब्रिक जो है, कपड़ा जो है वो हमें प्राप्त हो जाता है। तो फाइबर आपका क्या है, रॉ मटेरियल है जो हमें प्लांट और एनिमल से मिल रहा है, उससे फिर हम तागा बनाते हैं और उससे हमें फिर फैब्रिक जो है वो मिल जाता है। तो क्वेश्चन अगर बने किसे हम आर्टिफिशियल वूल बोलते हैं, तो याद रखेंगे जो एक्राइलिक होता है ये आपका आर्टिफिशियल वूल के अंदर आता है। रेयॉन जो होता है, अब देखिए जो सिल्क होता है वो बहुत महँगा होता है, अब हर जगह तो सिल्क यूज़ नहीं कर सकते, तो इसलिए हम एक सेमी सिंथेटिक फाइबर यूज़ करते हैं रेयॉन, जो बनता है किससे, वुड के पल्प से। ये क्वेश्चन भी बहुत बार बनता है। ये जो रेयॉन होता है और ये जो एक्राइलिक है, एक्राइलिक नहीं सॉरी रेयॉन जो है ये किससे बनता है, तो ये, ये ना तो नेचुरल है ना ये सिंथेटिक है, ये बीच में आता है, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, रेयॉन को सेमी सिंथेटिक फाइबर बोलते हैं, जो हमें कहाँ से मिलता है, वुड के पल्प से, जो कास्ट होता है उसकी लुगदी से ये हमें प्राप्त होता है, और इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन बनता है कि किसे हम आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं, रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। और ये जो एक्राइलिक जो कि हमारा सिंथेटिक फाइबर है, एक्राइलिक हो गया, नायलॉन हो गया, ये सिंथेटिक फाइबर होते हैं। और एक होते हैं आपके नेचुरल फाइबर जो हमें प्रकृति से मिलते हैं, जैसे जूट हो गया, कॉटन हो गया, वूल हो गया, तो ये हमें नेचुरली मिलते हैं। कुछ मानव जो है ह्यूमन बनाते हैं, जैसे एक्राइलिक हो गया, नायलॉन हो गया, तो वो आपके आर्टिफिशियल फाइबर होते हैं। तो एक्राइलिक को हम आर्टिफिशियल क्या बोलते हैं, वूल बोलते हैं, और रेयॉन को हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। तो ये सारे पॉइंट भी आपको याद रखने होंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आंसर था आपका option number second. Next question third.
जो Ctet Science 2012 में, क्योंकि पहले दो दो जून में होता था, जनवरी में होता था, तो इस तरह से 2012 ही यहाँ पर लिखा है। Which one of the following man made fibre is also called artificial silk. अब तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, सारे बच्चे यहाँ पर आंसर कर देंगे। ये जो रेयॉन होता है इसे ही हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। अगर इसकी जगह आर्टिफिशियल वूल लिखा होता तब हमारा आंसर होता ऑप्शन नंबर फोर, एक्राइलिक जो है वो हमारा आर्टिफिशियल वूल होता है। ठीक है, बाकी की बात अभी हम आगे करेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन फोर जो है ये हमारा 2015 में बना और यहाँ पर पूछी गई कॉमन करेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लास्टिक। तो प्लास्टिक के जो सामान्य विशिष्ट गुण हैं वो हमें यहाँ पर बताने हैं। अब देखिए जो प्लास्टिक होती है ये आपकी ड्यूरेबल होती है, टिकाऊ होती है। अगर आप चेयर वगैरह खरीदते हैं प्लास्टिक की तो वो लंबे समय तक जो है वो चलती हैं, हल्की होती हैं वेट में, वजन में हल्के होते हैं, ये बात यहाँ पर सही है। और ये आपकी नॉन रिएक्टिव होती हैं, ऐसा थोड़ी होता है प्लास्टिक किसी से रिएक्शन करती है, तो प्लास्टिक आपकी नॉन रिएक्टिव होती है। ये ना तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, ना ये गुड कंडक्टर ऑफ हीट होती है। इस वजह से बचे हुए सारे ऑप्शन जो हैं वो गलत हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, टिकाऊ, वजन में हल्के और अनअभिक्रियाशील ये होती हैं प्लास्टिक। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। और दो तरह की प्लास्टिक है, मैंने आपको बता दी, एक थर्मोप्लास्टिक और एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जो हमारा Ctet Science 2016 में बना था। Select the true statement from the following. निम्नलिखित में से सत्य कथन जो है वो हमें यहाँ पर छांटना है। मेलामाइन इज थर्मोप्लास्टिक नहीं, हमने अभी बताया था जो ये जो मेलामाइन है और ये जो बैकेलाइट है दोनों के दोनों ही क्या होती हैं, दोनों की दोनों ही थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के अंदर आती हैं। तो पहली बात तो यहाँ पर गलत हो गई। अब दूसरे ऑप्शन में कह रहा है कि दोनों की दोनों थर्मोप्लास्टिक है, नहीं, ये दोनों थर्मोप्लास्टिक नहीं है। इसकी जगह अगर पीवीसी लिखा होता और साथ में क्या लिख दिया होता, यहाँ पर पीईटी लिख दिया होता या आपका पॉलीथीन लिख दिया होता, तो ये सारे के सारे क्या होते, ये थर्मोप्लास्टिक होते। लेकिन बैकेलाइट और मेलामाइन क्या है, वो आपकी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पर सही होगा। बैकेलाइट और मेलामाइन दोनों ही थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो हमारा यहाँ पर सही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो Ctet Science 2020 में बना और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन आपको आगे भी देखने ज़रूर मिलेगा। Which of the following statement is not true regarding life cycle of silk worm and production of silk fibre. रेशम के जीवन चक्र और रेशम फाइबर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, ये हमको बताना है। इसको देखने से पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाती हूँ और उसके बाद आप इस तरह का अगर क्वेश्चन बनता है कभी आप गलत नहीं करेंगे। देखिए सबसे पहले जो होता है फीमेल सिल्क मॉथ होती है।
जो फीमेल सिल्क कीड़ा होता है वो क्या करता है, कीट जो होता है, जो फीमेल सिल्क कीट होती है वो क्या करती है, वो अंडे देती है। क्या करती है, अंडे देती है। और ये जो अंडे हो जाते हैं ये हैच होकर फूट कर क्या बनते हैं, ये लार्वा बनते हैं। क्या बनते हैं, लार्वा बनते हैं। और इसी लार्वा को, जो ये फीमेल सिल्क मॉथ का जो लार्वा है, रेशम कीट का जो लार्वा होता है, इसे ही हम क्या बोलते हैं, इसे हम कैटरपिलर बोलते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। फीमेल जो मॉथ होता है वो अंडे देती है, अंडा हैच होकर क्या बनता है, लार्वा, और इसी लार्वा को क्या बोलते हैं, कैटरपिलर जो है वो हम बोलते हैं। अब ये जो कैटरपिलर है इसे हम रखते हैं किस पर, मलबरी की जो पत्तियां होती हैं, जो शहतूत की पत्तियां होती हैं उस पर हम इसको रख देते हैं। और ये क्या करता है, शहतूत की पत्तियों को खूब खाता है और इस दौरान जो इसका डेवलपमेंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम प्यूपा बोलते हैं। जिस वक्त ये खाता है और खा के खूब अच्छा मोटा हो जाता है तो वो स्टेज में जब ये बढ़ता है वो होती है आपकी प्यूपा, ठीक है। फिर ये आगे क्या करता है, प्यूपा जो होता है ये ऐसे एट के स्ट्रक्चर में इस तरह से घूमता है और अपने ऊपर एक सिल्क फाइबर जो है बनाता है प्रोटीन का, जो कि क्या होता है, ककून जो होता है वो अपने ऊपर इस तरह से घूमता रहता है हेड के थ्रू। आठ, आठ जो डिजिट होता है उसके अकॉर्डिंग ऐसे घूमता है ये प्यूपा, जब पूरी तरह से खाना वाना ये खा लेता है और उसके बाद ये अपने ऊपर एक सिल्क की जो फाइबर है वो प्रोटीन की बनी होती है उसको बनाता है, जिसे हम ककून बोलते, बोलते हैं। और जब ये पूरी तरह से बन जाता है तो इस ककून को बॉईल करके जो है इसमें से ककून अलग जो है वो कर लिया जाता है। और ककून के अंदर ही जो, जो कैटरपिलर है, जो प्यूपा है, जो पूरा उसके अंदर जो सिल्क मॉथ है वो वहाँ पर डेवलप होता है। और फिर ककून निकालने के लिए हम क्या करते हैं, उसे बॉयल कर लेते हैं, तो उससे क्या होता है, ककून के जो थ्रेड होते हैं वो वहाँ पर निकल जाते हैं। तो इस तरह से एक पूरा प्रोसेस जो है ये पूरा चलता है। तो लार्वा जो होता है सिल्क मॉथ का, उसे हम कैटरपिलर ही बोलते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। Pupa develop into the caterpillar, ये बात यहाँ पर गलत है। मैंने क्या बताया था, प्यूपा कैटरपिलर में डेवलप नहीं होता, जो सिल्क मॉथ है लार्वा का वही तो कैटरपिलर बनता है। जो प्यूपा है वो तो आगे की स्टेज है, जब वो शहतूत की पत्तियां जो है खाता है और अपने आप को डेवलप कर लेता है, तो वो स्टेज में वो कैटरपिलर क्या कहलाता है, वो आपका प्यूपा कहलाता है, ठीक है। और फिर यही प्यूपा क्या करता है, silk fibre are protein secreted by caterpillar. रेशम फाइबर जो होते हैं कैटरपिलर द्वारा स्रावित प्रोटीन होते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, ककून बोलते हैं। और इसी ककून से हमें जो सिल्क यान है, जो तागा है रेशम के कीट के ककून से रेशम का धागा जो है वो हमें प्राप्त होता है। तो ककून जो है सिल्क मोथ का, रेशम कीट का जो ककून उसने बना लिया अपने ऊपर, उसी से हमें क्या मिलता है, सिल्क का यान जो रेशम का धागा है वो हमें मिलता है। और यहाँ पर लिखा भी है, देखिए ये वाली बात, when the caterpillar is full growth and stop eating, खूब खाता पीता है, खूब अच्छे से अपने आप को मोटा ताज़ा कर लेता है, तो उस स्टेज में ये क्या कहलाता है, ये प्यूपा जो है कहलाता है। तो यहाँ पर गलत बात जो है वो ऑप्शन नंबर सेकंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये क्वेश्चन आपका दिसंबर 2021 में बना। The major reason for using Bakelite for handle of pressure cooker is that. देखिए तो क्वेश्चन कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर से रिलेट होकर बनते हैं। प्रेशर कुकर के हैंडल के लिए हम बैकेलाइट का उपयोग करने के पीछे मुख्य कारण हमारा क्या होता है कि ये बैड कंडक्टर होता है हीट का, उष्मा का कुचालक होता है, तो हैंडल तक हीट जो है वो पहुँच नहीं पाती, जिसकी वजह, वजह से हम उसे आसानी से पकड़ पाते हैं। तो ये बात आप याद रखेंगे, जो बैकेलाइट होता है ये हीट का भी बैड कंडक्टर होता है। और जब इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड क्वेश्चन बने तो वहाँ पर हम क-, किस पर टिक करते, it is a bad conductor of electricity. तो जब हीट से रिलेटेड करके क्वेश्चन पूछे बैकेलाइट में तो आप आंसर देंगे बैड कंडक्टर ऑफ हीट। जब इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को देकर पूछे क्वेश्चन तो आप आंसर देंगे it is a bad conductor of electricity. तो कुल मिलाकर ये है, ये जो बैकेलाइट होता है ये दोनों ही बैड कंडक्टर होता है, किसका, हीट का भी और इलेक्ट्रिसिटी का, उष्मा और विद्युत तो दोनों का ही कुचालक होता है। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहाँ पर हैंडल जो है वो प्रेशर कुकर हीट के संदर्भ में पूछा गया था, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट्थ क्वेश्चन, इसको अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पर ये Ctet Science में 23 दिसंबर 2021 की शिफ्ट में जो था बना था। Stifling is applied to prevent the emergence of silk moth and prevent the silk for long period of time in the form of cocoon. देखिए, रेशम के कीड़े को बाहर निकलने से रोकने और रेशम को कृमि कोश के रूप में लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए कुचलने की विधि अपनाई जाती है। ये बात बिल्कुल सही है। देखिए होता क्या है, जब सिल्क मॉथ अपने ऊपर सिल्क का फाइबर ककून बना रहा होता है तो उस समय वो वहाँ पर डेवलप होकर बाहर निकलने की कोशिश भी करता है, जो आपका रेशम का कीट होता है, सिल्क मॉथ होता है, तो उसको रोकने के लिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ककून वो बनाए और लंबे समय तक जो है हम उसको प्रिवेंट कर सकें, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बॉइलिंग वगैरह कर देते हैं, बॉइलिंग करते हैं या सन हीट में हम उसको रख देते हैं, जिससे क्या होता है वो जो अंदर का सिल्क मॉथ है वो मर जाता है और वो ककून जो है वो लंबे समय तक, लॉन्ग पीरियड तक हम उसको रख पाते हैं। तो ये स्टिफलिंग होता है, कुचलने की विधि होती है, ये अपनाई जाती है। तो ये बात यहाँ पर बिल्कुल सही है। इसके पीछे का रीज़न यहाँ पर क्या दे रखा है, ये जो अहिंसा सिल्क होती है is the silk gathered after silk moth emerge from the cocoon, ये बात भी यहाँ पर सही है, लेकिन इस रीज़न का इस असर्शन से कोई मतलब नहीं है। रीज़न क्या होना चाहिए था कि वो हम इसलिए उसको रोकते हैं ताकि वो क्या हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा ककून जो है वो वहाँ पर प्राप्त हो सके, तो वो असर्शन के साथ रीज़न वो होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर ये जो कृमि कोश से रेशम के कीड़े के बाहर निकलने के उपरांत जो रेशम इकट्ठा होता है उसे हम अहिंसा या अहिंसा सिल्क जो है वो हम यहाँ पर कहते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है। देखिए दोनों में डिफरेंस है। इसमें क्या हो रहा है कि जो सिल्क मोथ है उसको हीट या बॉयल करने पर मार दिया जा रहा है, लेकिन ये जो अहिंसा रेशम होता है इसमें जो ये सिल्क हमें प्राप्त होता है, इसमें जब ये सिल्क मोथ बाहर निकल जाता है ककून से, उसके बाद हम जो सिल्क है वो प्राप्त करते हैं। तो इसमें जो सिल्क मोथ है वो मरता नहीं है। तो ये बहुत अच्छा मेथड है, ये नॉन वायलेंस वाला मेथड भी कहलाता है। तो दोनों बातें यहाँ पर सही हैं, लेकिन इस रीज़न का इस असर्शन से कोई संबंध नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही होगा। दोनों सही हैं, लेकिन R is not correct explanation of A. अब यहाँ पर लिखा है ये जो अहिंसा मलबरी होती है इसे हम क्या बोलते हैं, मटका सिल्क भी बोलते हैं इंडिया में। तो याद रखेंगे जो अहिंसा मलबरी होती है उसे हम क्या बोलते हैं, मटका सिल्क बोलते हैं इंडिया में। It is produce by allowing the moth to hatch the cocoon before harvesting. तो सिल्क को जो हम ककून को जो हमें हार्वेस्ट करना है, ककून को जो हमें निकालना है, वो हम ककून को तब निकालेंगे जब सिल्क मोथ वहाँ से अपने आप क्या करेगा, हैच हो जाएगा। लेकिन जो स्टिफलिंग हो रही थी उसमें क्या हो रहा था, सिल्क मोथ को हम बाहर नहीं निकलने दे रहे थे और उसी में क्या कर रहे थे, उसको मार दे रहे थे। तो वो दूसरा मेथड है और ये वाला मेथड जो होता है बहुत अच्छा होता है। इसी वजह से ये जो अहिंसा सिल्क होती है इसे हम peace silk, cruelty free silk, non violent silk refer करते हैं, क्योंकि इस टाइप ऑफ सिल्क में क्या होता है, जो सिल्क प्रोड्यूस होता है उसमें हम हार्म नहीं पहुंचाते किसे, सिल्क वॉर्म को, सिल्क मॉथ जो बनेगा उसे हम हार्म वहाँ पर नहीं पहुंचाते। तो मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट भी आपको पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ जो आपका 29 दिसंबर 2021 में बना और ये क्वेश्चन 3 से 4 बार बन चुका है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये सीक्वेंस आपसे पूछ लिया जाएगा। Identify the correct sequence of step in the process of the hair of sheep to wool. ये देखिए जो शीप से हम पूरी वूल बनाते हैं, फाइबर से जो हम फैब्रिक बनाएँगे, है ना, फाइबर तो क्या है, रॉ मटेरियल है जो प्लांट और एनिमल का है, उससे बाद में हम क्या बना लेते हैं, फैब्रिक जो है वो प्राप्त कर लेते हैं। तो पूरा प्रोसेस क्या होता है वो हमें उसका जो चरण है उसके सही क्रम जो है वो हमें यहाँ पर पहचानने हैं। सबसे पहले जो शीप है, जो आपकी भेड़ है, उसमें हम क्या करेंगे, उसकी शेयरिंग करेंगे, ऊन की कटाई करेंगे। तो हमें दो ऑप्शन में यहाँ दिखता है, सेकेंड और फोर्थ जो है वो हमारा यहाँ पर आंसर हो सकता है। उसके बाद क्या है, हम क्या करते हैं, स्काउरिंग करते हैं, अभिमार्जन करते हैं, और इस स्काउरिंग को क्या बोलते हैं, धुलाई। धुलाई मतलब जो उसमें तेल है, ग्रीस वगैरह है, वो अच्छे से हम साफ़ करते हैं, क्योंकि जो शीप से हमने वूल वहाँ पर निकाली होती है वो काफ़ी गंदी होती है, तो उसको साफ़ करा जाता है। शीयरिंग, ऊन कटाई के बाद हम क्या करते हैं, स्काउरिंग करते हैं। तो सी के बाद ए आएगा, दोनों ऑप्शन में दे रखा है। उसके बाद क्या होती है, उसके बाद यहाँ पर होती है आपकी सॉर्टिंग, छटाई जो है फिर होगी। It means option number four जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि जो शीप के कुछ हिस्से की वूल होती है ना वो बहुत अच्छी होती है और कुछ हिस्से की जो वूल होती है वो ख़राब होती है। तो जो अच्छे हिस्से की वूल होती है, जैसे शोल्डर वगैरह पर बहुत अच्छी वूल होती है, तो उसको अलग करा जाता है। तो अलग-अलग वैरायटी के आपने देखा होगा कपड़े मिलते हैं, कुछ अच्छे ज़्यादा महंगे होते हैं, कुछ सस्ते होते हैं वूल में। तो उसका मतलब यही होता है कि अच्छी वूल जो होती है वो कुछ ख़राब वूल होती है, तो उनकी छटाई होती है, उनकी सॉर्टिंग करी जाती है। तो फिर ये होता है। उसके बाद क्या होता है, जो नेक्स्ट स्टेप में आता है वो होता है आपका कार्डिंग होता है, धुनाई करी जाती होगी। धुनाई जो है वो आपने देखा होगा सॉर्टिंग के बाद उसकी धुनाई करी जाती है ताकि वो इकट्ठा हो जाए अच्छे से पूरा, और उसके बाद उसकी बुनाई और रंगाई जो है वो यहाँ पर कर ली जाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पर सही जो चरण है वो यहाँ पर दिखा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, ये इकतीस दिसंबर 2021 की शिफ्ट में बना था। ये जो कैटरपिलर होता है, ये जो सिल्क वॉर्म होता है, रेशम का जो ये कीट होता है, जिसे हम जो लार्वा हैच हो रहा था अंडे में से, उसे ही तो हम कैटरपिलर बोलते हैं या सिल्क वॉर्म भी बोलते हैं। अगर आपसे पूछे कि सिल्क वॉर्म और कैटरपिलर क्या अलग-अलग है, नहीं, दोनों एक ही टर्म है। इसको रेशम का कीट भी बोलते हैं और कैटरपिलर भी बोलते हैं। ये क्या सीक्रेट करता है, फाइबर मेडअप ऑफ, ये जो सीक्रेट करता है आपका फाइबर वो किसका बना होता है, वो प्रोटीन का बना होता है, और उसे ही हम आगे चल के क्या बोलते हैं, ककून जो होता है वो हम बोलते हैं। तो याद रखेंगे ये जो ककून होता है, अगर क्वेश्चन बने किस, अ, सिल्क फा-, किस फाइबर का बना होता है, तो ये आपका प्रोटीन का बना होता है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। कॉटन अगर पूछे cotton is made up from which, तो याद रखेंगे वो सेलुलोज जो, अ, पॉलीमर होता है उससे बना होता है। तो कॉटन के बारे में याद रखेंगे, अगर पूछा जाए कि वो किस पॉलीमर से बना है, तो जो कॉटन होता है वो सेलुलोज से बना होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन, जो तीन जनवरी 2022 में क्वेश्चन बना, which is the strongest natural fibre. Direct question बनेंगे, देखिए कितने इजी, ये 2022 में क्वेश्चन बना हुआ है और क्वेश्चन सिंपल बना, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन चैप्टरों से, बहुत ज़्यादा घुमा के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। सबसे मजबूत प्राकृतिक तंतु जो होता है वो आपका सिल्क होता है, जो रेशम होता है वो सबसे स्ट्रॉन्ग फाइबर होता है। अगर इसकी जगह नेचुरल की जगह अगर इस बार ये पूछ लिया जाए आपसे आर्टिफिशियल, सबसे मजबूत आर्टिफिशियल फाइबर कौन सा होता है, कृत्रिम तंतु कौन सा होता है, तो उस केस में आपका आंसर होगा नायलॉन। याद रखेंगे जो नायलॉन होता है, N Y L O N, ये जो नायलॉन होता है ये सबसे मजबूत आर्टिफिशियल फाइबर होता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, ये देखिए वहीं से क्वेश्चन बन गया है, जो 4 जनवरी बाईस में बना। प्लास्टिक के संदर्भ में करेक्ट स्टेटमेंट जो सही कथन है वो हमें यहाँ पर बताना है। Thermoplastic can be moulded again and again, ये बिल्कुल सही बात है। ये जो ताप सुनमीय बारंबार सांचों में ढाले जा सकते हैं क्योंकि हीट करने पर ये बार बार मोल्ड हो सकती है। थर्मोप्लास्टिक का यही फीचर होता है। पीवीसी, पॉलीथीन, पीईटी, नायलॉन, ये सब जो एक्राइलिक हैं ये सब सब किस में आते हैं? ये थर्मोप्लास्टिक में ही आते हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक को हम सॉफ्टन नहीं कर सकते हीट करने पर, तो ये बात तो यहाँ पर गलत है। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन वन ही यहाँ पर सही होगा, क्योंकि बाकी सब तो यहाँ पर गलत ही होंगे, क्योंकि एक ही तो सही हो सकता है और पहला हमें सही दिख ही रहा है। तो जो सॉफ्ट हो सकती है हीट करने पर वो कौन सी प्लास्टिक होती है? वो थर्मोप्लास्टिक होती है, ना कि thermosetting. Bakelite is an example of thermoplastic नहीं, ये थर्मोप्लास्टिक का एग्जाम्पल नहीं है, ये थर्मोसेटिंग का एग्जाम्पल है। और यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि पॉलीथीन और पीवीसी जो होती हैं वो थर्मोसेटिंग के एग्जाम्पल होते हैं, नहीं, ये थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल होते हैं। ये क्वेश्चन फिर से आ गया और अब मुझे लगता है ये बात आपके माइंड में सेट अच्छे से हो गई होगी कि कौन थर्मोप्लास्टिक में आते हैं और कौन थर्मोसेटिंग में आते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन देखते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा अलग सा क्वेश्चन बना था जो 10 जनवरी 2022 में बना था। The following observation were noted by Antara और burning various fibre on a candle flame. मोमबत्ती की ज्वाला में विभिन्न रेशों को जलाने पर अंतारा ने निम्न प्रेषण यहाँ पर नोट किए और उसी के आधार पर हमें एक्स वाई जेड जो है वो यहाँ पर बताने हैं। Burn with bright light and greyish black ash is left. तो ये जो होती है ये सिल्क में होती है। जब आप सिल्क को जलाएंगे तो उसमें ब्राइट लाइट, देखिए जो नेचुरल फाइबर होती हैं ना उनमें लाइट चमकती है, वो पूरा क्या होते हैं जल जाती हैं। लेकिन जो सिंथेटिक फाइबर हो गए जैसे नायलॉन हो गया, एक्राइलिक हो गया, ये जलते नहीं हैं, ये चिपकते हैं, ठीक है। तो ये बात भी याद रखेंगे, जो पूरी तरह से जलते हैं वो आपके नेचुरल फाइबर होती हैं। तो यहाँ पर जो बात हो रही है वो किसकी हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है सिल्क की। जब आप इसे जलाएंगे तो ब्लैक कलर की जो ऐश है वो हमें देखने को मिलती है। Burn by curling and produce dark crisp ash. ये जो डार्क क्रिस्प ऐश बनती है ये वूल में भी बनती है और ये डेनिम में भी बनती है। ये जो डेनिम होता है ना ये किससे बना होता है, ये कॉटन से बना होता है। याद रखेंगे डेनिम किससे बना होता है, डेनिम कॉटन से बना होता है। तो ये भी पूछ लिया जाता है, denim is made from which natural fibre, तो denim is made from natural fibre जिसका नाम है क्या, कॉटन। तो डेनिम को भी अगर आप जलाएंगे और वूल को भी आप जलाएंगे तो यहाँ पर कर्लिंग, कर्ल से बनते हैं और साथ में जो डार्क क्रिस्प ऐश है जो क्या होगी आपकी सलेट, यहाँ पर गहरी गदगदी राख जो है वो उत्पन्न होती है। और जो मेल्ट करेंगे, पिघलेंगे, याद रखेंगे वो कभी भी नेचुरल फाइबर नहीं होते, वो हमेशा सिंथेटिक फाइबर होते हैं। तो यहाँ से वूल बाहर होगा, यहाँ से आपका रेयॉन, रेयॉन क्या है, ये आपका सेमी सिंथेटिक है, तो ये भी यहाँ पर जलता है। तो जो चिपकेगा वो बेसिकली क्या होगा, नायलॉन होगा, जो कि आपका क्या है, सिंथेटिक फाइबर है, कृत्रिम तंतु है। ये क्या होते हैं, चिपकते हैं। तो जब आग लगती है ना तो कहते हैं कॉटन के कपड़े ही हमें पहनने चाहिए, क्योंकि वो चिपकते नहीं है, वो जल जाती हैं। तो जल जाएँगे तो उसमें कम हमें इंजरी होगी, लेकिन जो चिपकेंगे ना हमारी बॉडी में, उन्हें छुट, उसमें क्या होता है, इंजरी बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो आप इससे भी पहुँच जाते जेड से ही कि जो बर्न करेगा, मेल्ट, मेल्ट करेगा जलने पर, जलने पर पिघल जाते हैं, वो सिंथेटिक फाइबर होते हैं। तो एकमात्र इसी ऑप्शन में सिंथेटिक फाइबर दे रखा है नायलॉन। ये जो रेयॉन है क्योंकि ये तो सेमी सिंथेटिक में आएगा, वुल जो है वो आपका नेचुरल होता है। तो आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री। तो याद रखेंगे जो सिल्क, डेनिम और नायलॉन है इनके बारे में यहाँ पर ये बातें हुई थी। बाकी वूल के केस में भी डार्क क्रिस्प ऐश जो है वो प्रोड्यूस होती है। जूट के केस में क्या होता है ना, यहाँ पर ग्रे कलर की बहुत लिटिल अमाउंट में ऐश निकलेगी, या फिर हो सकता है ऐश जो है वो प्रोड्यूस वहाँ पर ना ही हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो आपका इक्कीस जनवरी में क्वेश्चन बना। फिर से वही पूछ रहा है, स्टेप जो हैं आपके इन्वॉल्व होंगे in making wool from sheep, भेड़ से ऊन प्राप्त करने के जो चरण हैं वो हमें बताने हैं। वीडियो को पॉज करें और खुद इसका आंसर जो है वो आप टिक करें। यहाँ पर क्या आंसर होगा, तो आंसर होगा यहाँ पर क्या, ऑप्शन नंबर वन। सबसे पहले ऊन की कटाई, आपकी कटाई होगी, फिर अभिमार्जन होगा मतलब उसकी सफाई होगी, धुलाई होगी, फिर सॉर्टिंग होगी, छटाई होगी, फिर डाई होंगी, फिर उसका हम तागा बना देंगे और लास्ट में उसकी जो बुनाई है वो वहाँ पर कर ली जाती है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन जो इक्कीस जनवरी में क्वेश्चन बना था आपका दो हज़ार बाईस में, X is a synthetic fibre, ये आपका संश्लेषित रेशा है विच रिजेंबल वूल, जो वूल की तरह, ऊन की तरह मिलता जुलता होता है, जिसका हम यूज़ करते हैं शॉल और स्वेटर और ब्लैंकेट बनाने में, क्योंकि नेचुरल फाइबर मिल पाना इतना आसान बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं मिल सकता, तो इसलिए उसको उसी का जैसे रूप में बनाने के लिए होते हैं वहाँ पर सिंथेटिक फाइबर। तो जो वूल की तरह, जिसे हम आर्टिफिशियल वूल भी बोलते हैं, अभी पीछे भी समझाया था, वो आपका एक्राइलिक होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है वो मेरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो आपका 10 जनवरी 2023 में साइंस के पेपर में क्वेश्चन बना था। Read the following statement and select the correct option. कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का यहाँ पर हमको चयन करना है। असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन है। अभी कथन यहाँ पर क्या दिया है, ये जो पॉलिएस्टर के क्लोथ होते हैं जैसे नायलॉन के कपड़े हो गए, तो ये कैसे होते हैं, ये dry faster than cotton cloth. Polyester के जो कपड़े होते हैं सूती कपड़ों से अधिक शीघ्रता से सूख जाते हैं। ये बिल्कुल सही बात है। आपने जो देखा होगा जिम, जिम वगैरह में जो टी शर्ट वगैरह पहनते हैं वो ज़्यादा नायलॉन की होती हैं। क्यों? क्योंकि वो इजीली क्या होती हैं, पसीने को सुखा देती हैं, वो जल्दी सूख जाती हैं। ये बात तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। और उसके पीछे रीज़न यहाँ पर क्या दिया है कि जो सिंथेटिक फाइबर होती हैं वो एब्जॉर्ब करते हैं वेरी लेस वाटर। जो संश्लेषित रेशे होते हैं वो बहुत ही कम जल का अवशोषण करते हैं। देखिए जो कॉटन के कपड़े होते हैं उनमें जो छिद्र होते हैं वो बड़े-बड़े होते हैं और वो पानी को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन जो पॉलिएस्टर के कपड़े होते हैं वो चिकने होते हैं और उनमें जो छिद्र होते हैं, जो होल होते हैं पार्टिकल्स के लिए, वो जो छेद हैं वो बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं। तो इस वजह से क्या होता है, वो पानी को अपने अंदर ज़्यादा ले ही नहीं पाते, वो पानी को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर नहीं पाते और इसी वजह से वो जल्दी सूख जाते हैं। और ये जो पॉलिएस्टर के कपड़े होते हैं ये रिंकल फ्री होते हैं, इन पर रिंकल नहीं आता है, चिकने होते हैं, शाइनी होते हैं, तो ये आसानी से सूख जाते हैं। क्यों? क्योंकि अपने अंदर पानी को एब्जॉर्ब ही नहीं करते। ये रीज़न भी सही है और असर्शन भी सही है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर सही है, दोनों सत्य हैं और एक ही सही जो है आर यहाँ पर व्याख्यान जो है वो कर रहा है कि संश्लेषित रेशे जो होते हैं बहुत ही कम जल जो है उसका अवशोषण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 17, ये भी कुछ इसी तरह से क्वेश्चन बना। ये 11 जनवरी 2023 में बना। रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, फिर से वही है, और सही विकल्प का चयन करें। असर्शन और रीजनिंग, अभिकथन और कारण यहाँ पर दिया है कि जो सिंथेटिक क्लोथ होते हैं dry faster than cotton cloth, बिल्कुल ये बात तो सही है। जो सूती कपड़े होते हैं उसके अपेक्षा में संश्लेषित जो कपड़े होते हैं वो जल्दी सूखते हैं। क्यों सूखते हैं? क्योंकि सिंथेटिक फाइबर have large pores नहीं, जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं उनमें स्मॉल पोर्स होते हैं और स्मॉल पोर्स होने की वजह से वो पानी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाते और पानी को जब एब्जॉर्ब नहीं करेंगे तो वो जल्दी सूख जाती हैं। तो ये जो लार्ज पोर्स देखने को मिलते हैं, ये जो बड़े छिद्र होते हैं, ये सूती कपड़ों में होते हैं, ना कि संश्लेषित कपड़ों में। तो जो रीज़न दिया है वो यहाँ पर गलत है, लेकिन जो असर्शन है वो यहाँ पर सही है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ पर सही होगा। ए तो ट्रू है, सत्य है, लेकिन जो आर है वो हमारा असत्य है, फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 जो आपका Ctet Science 12 जनवरी 2023 में क्वेश्चन बना। Match the name of process in column one with description in column two. यहाँ जो कॉलम वन है, स्तंभ वन में जो प्रक्रम है वो हमें दिए हुए हैं और उनके जो व्याख्यान है, उनका जो एक्सप्लेनेशन है वो कॉलम सेकंड में दिया है और इनके बेसिस पर हमें इनका मिलान जो है यहाँ पर करना है। ये होता है ओटाई, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, गिनिंग। इसमें क्या करते हैं, ये जो कॉटन के सीड्स होते हैं उनसे हम कॉटन को प्लग करते हैं अपने हैंड से, कपास के बीजों से रेशम अलग करना। तो कपास का जो सीड होता है उससे जब हम कॉटन अपने हाथों से निकालते हैं तो वो प्रोसेस आपका गिनिंग या ओटाई कहलाता है। तो ए का मिलान जो है वो यहाँ पर थर्ड से होगा, जो हमें दो ऑप्शन में देखने को मिलता है। उसके बाद आता है कताई। कताई को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्पिनिंग बोलते हैं। देखिए अभी पीछे मैंने आपको समझाया था कि फाइबर होता है आपका रॉ मटेरियल, उससे हम बनाते हैं क्या, तागा, यान जो है वो हम बनाते हैं और उस यान से क्या बन जाता है, आपका जो फैब्रिक होता है, जो कपड़ा होता है वो बनता है। तो ये पूरा प्रोसेस भी आपको याद होना चाहिए कि सबसे पहले तंतु आता है, फिर आपका क्या आता है, तागा आता है, यान आता है और फिर आपका फैब्रिक जो वस्त्र है वो वहाँ पर आता है। तो ये प्रोसेस होता है। तो जब फाइबर से हम यान बनाते हैं, तंतु से जब हम तागा बनाते हैं, तो वो प्रोसेस होता है आपका कताई। रेशों से धागा बनाना आपका कताई या स्पिनिंग होता है। बी का मिलान फोर से होगा। फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन दोनों अभी जा रहे हैं। एक होता है बुनाई और एक होता है बिनाई। ये जो बिनाई होता है ना, इसमें क्या करते हैं हम, धागों के दो समुच्चय जो है वो एक साथ व्यवस्थित करके कपड़ा बनाया जाता है। और जो बुनाई होता है उसमें क्या होता है, एक धागे से कपड़े का जो टुकड़ा है वो बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन होगा। इनको आप अच्छे से याद भी कर लीजिएगा कि गिनिंग क्या है, separation of fibre from cotton seed, spinning क्या है जो हम तागा बना रहे हैं किससे, आपके तंतु से, फाइबर से। निटिंग में क्या होता है, एक जो सिंगल यान है उससे हम जो फैब्रिक है, वस्त्र वस्त्र है, उसका कपड़ा जो है वो बनाते हैं। लेकिन वीविंग में हम क्या करते हैं, टू सेट्स ऑफ जो यान होते हैं, दो तागे जो हैं वो एक साथ अरेंज होकर क्या होता है, वस्त्र जो है, फैब्रिक जो है वो वहाँ पर बनता है। तो ऑप्शन वन यहाँ पर हमारा आंसर जो है वो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन जो तेरह जनवरी में आपका क्वेश्चन बना, सिंपल क्वेश्चन था जो लेटेस्ट यहाँ पर तेरह जनवरी 2021 लिख दिया है, इक्कीस नहीं तेरह जनवरी 2023 के जो सेट है वहाँ पर ये क्वेश्चन बना था। Which of the following is prepared by using wood pulp का लग, लकड़ी की जो लुगदी होती है उससे प्राप्त करके निम्न में से क्या बनाया जाता है, तो वो सीधी सी बात है आपका रेयॉन जो है वो वहाँ पर बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा। ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हैं, इनको याद रखेंगे। रेयॉन जो होता है उसे हम आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं, जो एक्राइलिक होता है उसे हम आर्टिफिशियल वूल बोलते हैं, ये जो नायलॉन होता है ये स्ट्रॉन्गेस्ट सिंथेटिक फाइबर है, और जो सिल्क होता है वो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट नेचुरल फाइबर जो है वो होता है। तो यहाँ पर जो हमारा कास्ट की लुगदी वुड के पल्प से जो बनता है, जो स्टेम में होता है, तने में होता है, वो बनता है क्या, रेयॉन। ऑप्शन फोर यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी जो नाइनटीन्थ जनवरी यहाँ पर 2021 ही कर रहा है, मॉडिफाई मैंने नहीं किया, ये 2023 में क्वेश्चन बना था आपका 19 जनवरी 2023 में कि nylon is use to make parachute. देखिए ये फीचर नायलॉन के सारे हैं, फायर रेजिस्टेंस को छोड़ने, वैसे तो अग्निरोधी कुछ हद तक होता है, लेकिन एक बार आग लग गई तो पूरी तरह से क्या हो जाएगा आपका मेल्ट ये जो है यहाँ पर हो जाएगा। देखिए nylon is used in parachute, देखिए कपड़ों के रिगार्डिंग नहीं पूछा, क्वेश्चन को समझना होगा। तो यहाँ पर जब हम नायलॉन को पैराशूट में यूज करते हैं तो which of the following properties of nylon make it suitable for this purpose. तो नायलॉन की ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज हैं जो इसे पैराशूट में यूज़ करने के लिए बनाती हैं। तो पैराशूट जो होते हैं वो हवा में उड़ते हैं, तो सीधी सी बात है यह हल्का होता है, इसीलिए हम नायलॉन का यूज़ करते हैं। ये मजबूत होता है और हमने पढ़ा भी है जो नायलॉन होता है वो स्ट्रॉन्गेस्ट आपका सिंथेटिक फाइबर जो कृत्रिम तंतु होता है ये वहाँ पर होता है।
तो ये मजबूत है तभी हम इसको पैराशूट में यूज़ कर रहे हैं। और ये इलास्टिक भी होता है, ये लचीला भी होता है, क्योंकि वो उसमें फिर डायरेक्शन दिखाने में जो पैराशूट में होगा उसमें मदद करेगा। अब देखिए इट इज़ शाइनी, शाइनी होता है, ये जो नायलॉन होता है, जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं ये शाइनी होते हैं, नायलॉन जो है बहुत शाइन करता है, लेकिन इसका पैराशूट बनाने में कोई संबंध नहीं है। इट इज़ रिंकल फ्री, ये जो होता है रिंकल फ्री, फ्री होता है, ये चमकदार और रिंकल मुक्त होता है। ये प्रॉपर्टीज़ कब यूज़ होती, जब कपड़े के पर्पस में पूछ रहा होता, इसने क्लोथ के पर्पस में नहीं पूछा, इसने पैराशूट के पर्पस में पूछा है। तो इस वजह से ई और एफ यहाँ पर नहीं आएंगे, और जब ई और एफ यहाँ पर नहीं आएंगे तो ये भी हट जाएगा। अग्निरोधी होता है ये तो नहीं होगा, तो यहाँ पर ये भी हटेगा। तो ए बी सी जो है ये प्रॉपर्टी की वजह से ही हम नायलॉन को यूज़ करते हैं पैराशूट में, क्योंकि ये हल्का, मजबूत और लचीला होता है। अगर कपड़े के पर्पस में पूछता, यह चमकदार होता है, ये सिल्वर इसमें नहीं पड़ती, और कुछ हद तक ये क्या होता है, फायर रेजिस्टेंस होता है, लेकिन एक बार आग लग जाती है तो चिपकता है। बेसिकली यही माना जाता है अग्नि या फायर वर्क जहाँ कर रहे होते हैं वहाँ कॉटन कपड़े ही पहनने चाहिए, क्योंकि नायलॉन जो है वो चिपक जाता है बॉडी पे। तो यहाँ पर आंसर होगा आपका option number second A B C. ये प्रॉपर्टी की वजह से ही हम नायलॉन को पैराशूट में यूज़ करते हैं। अगर आपको बाइलिंगुअल सिक्स सेवन एट की कंप्लीट समरी के नोट्स चाहिए तो आप नोट्स ले सकते हैं। प्रीवियस ईयर सारे विद आंसर्स आपको मिल जाएंगे। One twenty rupees U P I I D है, इन पर आपको पे करना होगा। इसके रिगार्डिंग आप मेरी मेल आईडी या व्हाट्सएप पर क्या कर सकते हैं, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और वहां पर आपको जो नोट्स हैं वो मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन, ये वाला सीक्वेंस तो मुझे लगता है अब आपके माइंड में रट गया होगा। पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस में ये क्वेश्चन बना था। पॉज करेंगे, फिर से यहाँ पर बताएंगे सारे बच्चे क्या आंसर है। तो जो करेक्ट सीक्वेंस होगा process of fibre into wool, जो रेशे को ऊन से संसाधित करने का सही क्रम निरूपित करता है। तो सबसे पहले तो शियरिंग आना चाहिए, सबसे पहले ऊन की कटाई होगी, उसके बाद उसकी स्काउरिंग होती है जिसमें क्या बोलता है अप, अ, अभिमार्जन जिसे हम बोलते हैं, जिसमें हम उसकी धुलाई करते हैं, फिर उसकी छटाई होती है, फिर डाइंग होती है, फिर उसको रोल कर लिया जाता है यार्न्स को। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर क्या होगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू जो आपका उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस में बना, out of the following option which one is related to silk production, निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प रेशम के उत्पादन से जुड़ा है ये हमको बताना है। देखिए सेरीकल्चर जो होता है, कल्टीवेशन ऑफ सिल्क वॉर्म, जहां पर हम जो, जो फीमेल सिल्क मॉथ थी जो अपना अंडा दे रही थी, जो अंडा हैच होकर कैटरपिलर बनना था, जब हम उसका पूरा कल्टीवेशन कर रहे हैं, हम सिल्क वॉर्म को मलबरी की लीव्स पर रख रहे हैं, तो उनका कल्टीवेशन करना ही सिल्क वॉर्म का किस, क्या बनाने के लिए? सिल्क बनाने के लिए। उसे हम क्या बोलते हैं? उसे तो हम सेरीकल्चर बोलते हैं। तो कल्टीवेशन ऑफ सिल्क वॉर्म, जब हम जो रेशम के कीट हैं उनका कल्टीवेशन कर रहे हैं, उनको यूज़ कर रहे हैं बनाने के लिए क्या? सिल्क, तो वो है आपका सेरीकल्चर। और जो मॉरिकल्चर होता है उसमें क्या होता है? कल्टीवेशन ऑफ मलबरी प्लांट, जहाँ पर हम शहतूत के पौधे लगाते हैं। तो शहतूत के पौधों की जब खेती करते हैं, उनका कल्टीवेशन करते हैं, किस लिए? ताकि जो सिल्क वॉर्म है वो उन शहतूत की पत्तियों को खा सके, in order to feed silk worm, तो वो होता है आपका मॉरिकल्चर। तो ये दोनों टर्म ही आपके सिल्क प्रोडक्शन, रेशम के उत्पादन से संबंधित हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही होगा, रेशम कीट पालन और शहतूत कृषि। शहतूत की कृषि इसलिए की जाती है ताकि जो सिल्क वॉर्म है, जो रेशम कीट है, वो वहाँ पर उनकी पत्तियों को खा सकें और उनका कल्टीवेशन करना, रेशम के कीटों का कल्टीवेशन करना सिल्क सेरीकल्चर होता है और शहतूत का कल्टीवेशन करना वो आपका मॉरिकल्चर होता है। तो ऑप्शन सेकंड जो है वो यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपका एक फरवरी 2023 में बना। अब देखिए जो क्वेश्चन बना ना एस वन, ये आपका एनसीईआरटी में एज इट इज़ दो कॉलम दिए हैं साइड में, उनमें लिखा हुआ है कि पॉलिएस्टर क्या होता है। तो ये जो पॉलिएस्टर होता है ना, अब यहाँ पर आप देखेंगे is made up of repeated chains of ester. Notes में भी लिखा है, इजीली आप वहां से देख सकते थे। तो जो बच्चे नोट्स अच्छे से पढ़ के गए थे 2023 में, उन्होंने अच्छा स्कोर किया। मैक्सिमम स्कोर जो है बच्चों ने 28 भी किया है, 27 भी किया है और 23, 24, 25 तो बहुत सारे बच्चों ने जो है स्कोर किया था पिछली बार भी। और अगर आप नोट्स सारे प्रीवियस ईयर ये सीरीज़ आप सब देख कर जाती हैं तो आपको इस बार भी 23, 24 प्लस नंबर लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो पॉलिएस्टर क्या है? एस्ट्रो का पुनरावृत्त श्रृंखलाओं से बना होता है जो एक रसायन है और इसमें एक विशिष्ट फलों की जो है वो गंध यहाँ पर आती है। ये बात बिल्कुल लिखी हुई है एनसीईआरटी की बुक में, जब आप चैप्टर खोलेंगे सिंथेटिक फाइबर वाला, कि polyester is made up of repeated chain of ester which is chemical that give characteristics, कैसी फ्रूटी स्मेल जो है यहाँ पर देखने को मिलती है। तो एस वन यहाँ पर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो हो गया यहाँ से बाहर। एस्टर क्या है? Ester are just made up of carbon, hydrogen and oxygen. और कार्बन के इसलिए होते हैं क्योंकि कैटिनेशन की जो प्रॉपर्टी होती है, जो श्रृंखला बनाने की, जैसे कार्बन कार्बन इस तरह से ये जो श्रृंखला बनाने की प्रॉपर्टी होती है कार्बन की, ये क्या करता है, इसको लॉन्ग चैन में बना देता है। तो ये जो रिपीटेड चैन बनती है, क्योंकि वो क्या है, ये एस्टर है, और ये एस्टर क्या है, ये किसके बने होते हैं, ये कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के होते हैं। ये बात भी यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो both S one and S two are correct और एस टू इसकी सही व्याख्यान कर रहा है। रिपीटेड चेन से मतलब यहाँ पर यही है, ये रिपीटेड चेन ऑफ एस्टर है। क्यों है? क्योंकि एस्टर जो होता है वो किसका बना होता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना होता है। और ये जो कार्बन है इसी की वजह से ये जो कैटिनेशन प्रॉपर्टी है वो हमें देखने को मिलती है और जो लॉन्ग चैन है पॉलिएस्टर की वहाँ पर देखने को मिलती है। तो एस टू उसका रीज़न भी सही है और एस वन भी सही है, तो दोनों बात यहाँ पर सही है और वो सही व्याख्यान भी कर रहा है, एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। ऑप्शन वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का जो सात फरवरी 2023, यहाँ पर भी 22 लिख दिया है, सात फरवरी 2023 में अभी जो शिफ्ट हुई थी उसमें आपका ये क्वेश्चन बना था। Step for production of silk are given below. Simple मैंने पीछे भी समझा दिया था, अब इनको सही सीक्वेंस में अरेंज करना है कि जो रेशम का प्रोडक्शन होता है, जो हमें रेशम प्राप्त होता है सिल्क वॉर्म से, रेशम के कीट से, उसका सही सीक्वेंस हमें यहाँ पर बताना है। सबसे पहले क्या होता है, अगर आपने पीछे अच्छे से समझ लिया है तो आप वीडियो को पॉज करके भी अपना आंसर जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो अंडे देती है, तो सबसे पहले तो बी आएगा, और जब सबसे पहले बी आएगा तो ये ऑप्शन हो गया यहाँ पर बाहर। तो याद रखेंगे जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो क्या करेगी, सबसे पहले अंडे देगी, एग जो है वो वहाँ पर देगी। उसके बाद क्या होता है, इन अंडों को वार्म किया जाता है विद अ सुटेबल टेम्परेचर, और ये हैच करते हैं। यहाँ से हैच होकर क्या मिलता है, लार्वा जो है वो हमें मिलता है। Egg are warmed with in a suitable temperature, इनको वार्म किया जाता है सुटेबल टेम्परेचर पर, और ये क्या हो जाते हैं, फॉर लार्वा टू हैच, ताकि हैच होकर अंडा फूट कर क्या निकले, वहाँ से जो लार्वा है वो हमें प्राप्त हो। बी के बाद डी आना चाहिए, तो ये हमें एकमात्र फोर्थ ऑप्शन में देखने को मिलता है और यही हमारा आंसर होगा। अब अंडा फूट गया, वहाँ से लार्वा जो है वो निकल गया। उसके बाद क्या होता है, ये जो लार्वा होता है इसी लार्वा को हम सिल्क वॉर्म भी बोलते हैं। याद रखेंगे यही लार्वा या सिल्क वॉर्म जो होता है, जिसे हम कैटरपिलर भी बोलते हैं, are kept in a clean tray along with a fresh mulberry leaves. जो मलबरी लीव्स की पत्तियां होती हैं, अब लार्वा ये जो सिल्क वॉर्म है, रेशम का कीट है या कैटरपिलर है, इसको जो मलबरी की पत्तियां होती हैं उन पर रखा जाता है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, 20-25 दिन तक ये खूब खाता पीता है कैटरपिलर, और जब ये, ये खाता पीता है तो उस स्टेज में ये क्या कहलाता है, उस स्टेज में ये प्यूपा कहलाता है। खाना पीने पूरा करने के बाद ये कैटरपिलर क्या करता है, खाना बंद कर देता है, और उसके बाद ये अपने इर्द गिर्द जो है सिल्क का फाइबर जो है, मैंने बताया था एट की शेप में इस तरह से ये घूमते हुए अपने ऊपर सिल्क का फाइबर जो है जमा करने लगता है, स्पिन करने लगता है, उसकी कताई करने लगता है, और वो वहाँ पर क्या बना लेता है, ककून जो है वहाँ पर फॉर्म कर लेता है। और इस ककून को फिर जो है आपका, अ, च-, सन में या बॉइल्ड वाटर में डाला जाता है, और जैसे ही हम उसको डालेंगे तो ककून उसमें से जो ककून, ककून के तागे हैं, धागे हैं, वो उसमें से सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। तो फिर बाद में आपका ए आएगा और सबसे लास्ट में हो जाएगा F, fibre are taken out of from cocoon. तो जब उस ककून को उबलते हुए पानी में डालते हैं या सन की प्रेजेंस में रखते हैं या उसको स्ट्रीम करते हैं, तो जो फाइबर है वो वहाँ से ककून में से निकल जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर जो है आपका सही होगा। यहाँ पर पूरे स्टेप भी लिखे हैं, देखिए पूरा मैंने लिख भी दिया है एक साथ, तो इसका स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं कि फीमेल जो मॉथ होती है वो अंडा देती है, जिसे हम लार्वा या कैटरपिलर या रेशम का कीट बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, ये कैटरपिलर जो है आगे चल के वृद्धि करता है, और इस अवस्था में जब ये प्रवेश करता है, पूरा वृद्धि कर लेता है, तो ये प्यूपा जो है वहाँ पर कहलाता है। फिर उसके बाद जो है ये अपने ऊपर एट की शेप में एट की शेप में इस तरह से क्या करता है, ये कैटरपिलर जो है फाइबर को जो है, जो प्रोटीन का बना होता है वो अपने ऊपर उसकी लेयर जो है वो बना लेता है और अपने आप को पूरी तरह से ये कवर कर लेता है। और इसी कवरिंग को हम क्या बोलते हैं, ककून बोलते हैं। और आगे चल के इस ककून को हम बॉइल्ड वाटर में या ही, हीट या स्ट्रीम करके जो है हम क्या करते हैं, वहाँ से जो फाइबर है वो हम ऑब्टेन कर लेते हैं इस ककून से। तो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस होता है और अब मुझे लगता है ये अच्छे से आपको क्लियर भी हो गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल से बने रहे। अगली क्लास में हम अगले टॉपिक से सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे। तो बस यही है और ये सीरीज़ आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है।